बीजेपी के अध्यक्स अमिद्षा का अभी स्टेटमेंट सुना, वो कह रहे है के मायावती जी, मुलायम जी, राहुल जी और केजरिवाल क्यों बोखलाए हुए है? तो अमिश्या मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, कि गरीब जनता के लिए कोई बोलेगा नहीं, आप कल उठके एके चप्पन, एके सुरतारिश लेके गरीब आदमियोग को जनता को मार दोगे, तो क्या कोई बोलने वाला नहीं है? मैं खुद आपको कहता हूँ, चैलेंज लगाता हूँ, आप नारंपूरा विज़एनेगर रोड में रहते थे, मैं भी वहां का इरहने वाला था पहले, और मैं आपको कहता हूँ, आप नारंपूरा सीट से जीते हो, और सर्खेश सीट से जीते हो, बिना कमांडों आप अपने दोड़ाएगी साहब इतना पावर मत करो आप ये कोई सही बात नहीं है सत्ता का लोग और सत्ता के लिए आप दलत काम मत करो और आपने इस बार महिलाओं की चाती पे वार किया है महिला है गरीब महिला हो या मिडल कास की महिला है उसने पांसो की हजार की नौट दो, चार, पांथ, दस या बीजमा क्यों करती है वो कि अपने बाल बच्चों की आधी रात को तबियत खराब हो जाए, घर वाले को हो जाए, साथ ससुर को कुछ हो जाए, उसके रिए उनोटे जमा करती है, अग तुमारी नादानियात और तुमारी कम अक्कल के हिसाब से ओ लैन में सब खड़े रहे, इतने पागलपन पर मत उत यह जनका बहुत कुछ कर सकती है,